हेलो दोस्तो नमस्कार, होमेपेथिक टेश पर आपका स्वागत है दोस्तो मैं तो बहुत अच्छा हूँ, उमीद करता हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आज हम जिस मेडिसीन के बारें बात करने माले हैं, उस मेडिसीन का नाम है दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी लेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल एकन को दबाना ना भूले क्योंकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिलते रहे तो दोस्तो आप वीडियो के पूरा देखते रहें आपको इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी मिल जाएगी दोस्तो आज हम जिस दवा के बारे में यानि के जिस मेडिसिन के बारे हम बात कर रहे हैं उसका नाम है काक्टास ग्रेंडी फ्लोरा दोस्तो इस दवा के बारे में या कहा गया है कि हर्थपिनड पर इस दवा का सिधा असर होता है हर्थपिनड में ऐसा मालूम होता है मानो लोहे के हाथ से हर्थपिन जकड लिया गया है इस परकार की अनुभूती लगे छाती, मलद्वार, मुत्रासे, जरायू और यूनी में होती है और लक्षन के साथ प्रबल, औसंता, दुर्बलता और सक्ति का एकदम हस्र हमेशा खिन और उदास तथा असनाविक दर्द में यह दवा जादू जैसा असर दिखाती है इसका सक्ति है क्यूँ, रोज 5 बूंद के मातरा में 3 खुराक उमीद करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो अच्छे से और ध्यान से देखे होंगे यानि कि आपको इस मेडिसिन के बारे हैं पूरी जनकारी मिल गई होगी दोस्तों आपको तो मालूम हो ही गया होगा कि ये मेडिसिन किस चीज़ से बनता है लेकिन अगर उसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से देख सकते हैं और इसी के साथ साथ आप इस मेडिसिन को ऑनलाइन भी पर्चेज कर सकते हैं यानि कि ऑनलाइन भी खरीच सकते हैं और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से देख सकते हैं और रही बात इस दमा को कैसे खाया जाया तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उमीद करता हैं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और इस वीडियो को सेयर करना ना भूले क्योंकि जितने लोगों को पाज जाएगा उतने लोगों को इस मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी और सबसे जरूरी बात दोस्तो अगर आपको इसके अलावा और भी कई मेडिसिन के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने उसको भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप वहाँ से देख सकते है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही अगली वर फिर आऊंगा तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिये हेवन आज डे